आप में से बहुत लोगों ने बंजी जंपिंग, स्काइडाइविंग, पैराग्लाइडिंग के बहुत सारे इंटरनेट वीडियो देखे होंगे जहां पे कोई इनसान खुद अपने पैसे खर्च करके इन एडवेंचर्स पे जाता है और एंड में जंप करने से या उस एडवेंचर का पाठ होने से मना कर देता है वो घबराने लगता है, वो डर जाता है कभी-कभी तो उनको जबरदस्ती धक्का देना पड़ता है और कई लोग तो बीच हवा में लेंड कराने की बात करने लगते हैं और ऐसे ही कुछ हालत गेट एस्पेरिंट्स की होती है जब F.L.T की बात आती है, फुल लेंग टेस्ट की बात आती है टेस्सीरीज पर्चेस कर ली, F.L.T का पैक पर्चेस कर लिया लेकिन टेस्ट देने से घबरा रहे हैं टेस्ट देना स्टार्ट नहीं कर रहे हैं, फुल लेंग टेस्ट की बात कर रहा हूँ है यहां पर क्यों? माक्स कम आ गए तो क्या होगा? यह सोचते रहते हैं सारे टॉपिक नहीं पड़े सर, अभी तो यह टॉपिक बचा है, वो टॉपिक बचा है, यह सबजेक्ट बचा है, दो सबजेक्ट बचा है, एक सबजेक्ट बचा है उससी से घबराते हैं formula याद नहीं हुए है, revision नहीं हुआ है, उनसी से घपराते हैं मतलब इतने सारे points उनके पास होते हैं, जिससे वो इतना घपराते हैं कि वो FLT उनके पास होने के बावजूद, सही time आने के बावजूद भी start नहीं करते हैं और उसको delay करते रहते हैं देखो, FLT के बहुत फायदे हैं, आप सबको भी पता है, बहुत बार मैं भी बता चुका हूँ FLT से पूरा syllabus revise होता है, जब आप एक full length test देते हो आपकी time management skill improve होती है उन 3 hours के लिए आप एक सही strategy बना पाते हो आपको speed और accuracy का एक सही balance पता चलता है लेकिन ये सारे benefits आपको तब ही मिलेंगे जब आप FLT देना start करोगे राधर जब आप time पे FLT देना start करोगे आप एकदम late FLT देना start करोगे तो ये सारे benefits आपको नहीं मिल पाएंगे क्योंकि ऐसा नहीं है कि 2 FLT देगे, 3 FLT दोगे और आपकी strategy बन जाएगी exam की आपको speed और accuracy का सही balance पता चल जाएगा उसके लिए आपको अच्छे खासे FLT देने पड़ेंगे तब जाके ये सारे फायदे आपको मिल पाएंगे और उसके लिए आपको सही time पे FLT इसको attend करना start करना पड़ेगा और बहुत से student marks के डर से भी FLT नहीं start करते हैं जो मैंने इससे पहले mention किया कि अगर marks काम आएंगे तो क्या होगा अरे मान लो marks काम आएंगे expect मत करोगी बहुत अच्छे marks आएंगे होगा ही, बहुत silly mistakes होगी मैं बता दे रहा हूँ आपको your initial FLTs are not going to be perfect आप उसमें बहुत mistakes करोगे silly mistakes होगी, calculation mistake भी हो सकती है timer का pressure तो रहेगा ही easy question भी pressure में गलत कर दोगे यह सब होगा, यह मान के चलो do not expect कि यह perfect होगा let it be, ऐसे ही start होता है ऐसे ही आपको पता चलेंगे आपके mistakes दीरे दीरे वो डर निकलेगा आपका three hours बैट के focus के साथ test देने की habit बनेगी ऐसे ही बनेगी, आप expect मत करो that you are going to attempt your first few FLTs और एकदम आपके अच्छे marks आएंगे मत करो expect, और कम expectation के साथ ही start तो करो, in fact आप सब लोगों के लिए मेरे पास एक बहुत अच्छी news है, जो I am sure आपको कुछ कुछ आईडिया भी है exergic का free all India mock gate is here exergic का all India mock gate the most popular mock gate है, gate mechanical के लिए हर साल 10 में से 9 gate के toppers इस test को attempt करते हैं, in fact उन में से बहुत toppers का first FLT का experience इस mock gate के through ही होता है, तो आप में से सभी लोगों को मैं encourage करूँगा की और वेपसी बेपसा का लिए अचरिक के आपका लोगों कर आपका लोगों का लोगों का लिए ऊट्जिक उर च्क्षा का लोगों में से कमपेशना औरी बालीस शील अट्यों कलीडानीस नाप्र एंड एंड को लोगों एंडीनण понять on 6th of December and it closes on menea of 8th of December so all of you must attend it before midnight and submit it before midnight of 8th of December for more details check the first comment of this video and again I will repeat I made this video for the primary purpose that all of you who are fearing from attempting the test series especially the full length test now is the time now is the time that you keep delaying it and I would I will again encourage you to make a plan to attend your full length test in which week how many full length tests you will write that plan you have to make in order to maximize the benefits that you can extract from the full length test I wish you all the best make sure to go to the exergic website right now and free register for the test